हिमाचल प्रदेश काफी लंबे समय से सूखे की मार झेल रहा है। बारिश और बर्फबारी न होने से बागवानों, किसानों सहित प्रदेश के लोग भी परेशान हैं, लेकिन अब लोगों को राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 30 जनवरी से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से मौसम बिगड़ सकता है, जिससे बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है। मौसम वैज्ञानिक संदीप कुमार शर्मा ने बताया कि बीते 24 घंटे में मौसम ड्राई रहा है और अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक चल रहा है। हालाँकि न्यूनतम तापमान सामान्य है। 30 जनवरी से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिसके बाद 30 जनवरी से हिमाचल के ऊपरी क्षेत्र चंबा, लाहौल और किन्नौर में भारी बारिश और बर्फबारी और कई भागों में बारिश की संभावना है। राज्य में 4 फरवरी तक बारिश बर्फबारी का दौर जारी रहने के आसार हैं। हालाँकि 2 फरवरी को उच्च पर्वतीय एक दो स्थानों को छोड़कर अन्य में मौसम साफ रहने के आसार हैं। विभाग के अनुसार पहला पश्चिमी विक्षोभ 31 जनवरी व दूसरा 3 फरवरी को सक्रिय होने के आसार हैं। इसके प्रभाव से प्रदेश के मौसम में यह बदलाव आने की संभावना है। बारिश बर्फबारी की स्थिति में औसत अधिकतम तापमान सामान्य से नीचे रहने की संभावना है।
कि जनवरी में अभी तक मतलब पूरे प्रदेश में भी मतलब हंड्रेड परसेंट के आसपास ही मतलब माइनस हंड्रेड परसेंट है, बारिश ना के बराबर हुई है। केवल जो पिछले वीक में जो हमने स्पेल देखा था, जैसे चंबा है, कुल्लू है, किन्नौर है, वहाँ हल्की बर्फबारी रिपोर्ट की गई थी। परंतु पूरे प्रदेश में और समस्त सभी डिस्ट्रिक्ट्स में ही मतलब ना के बराबर ही बारिश हुई है। और आगामी पाँच छः दिनों की बात करें तो देखिए आज तीस तारीख को लेट नाइट से एक एक्टिव डब्ल्यू प्रदेश को इफ़ेक्ट कर रहा है और इसके चलते जो रेनफॉल और स्नोफॉल एक्टिविटी पूरे देश पूरे प्रदेश में ही देखिए आज रात से शुरू होने की संभावना है। और इसके चलते 31 जनवरी और पहली फरवरी को पूरे प्रदेश में ही जैसे जो प्लेन के डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे बारिश होने की संभावना है और जो मिडिल के डिस्ट्रिक्ट है वहाँ भी बारिश और जो हाई रीचेज जैसे आपकी मंडी है, शिमला है, सिरमौर है, इसकी जो हाई रीचेज है वहाँ स्नोफॉल होने की संभावना है। और जो डिस्ट्रिक्ट चंबा, लाहौल स्पीति, किन्नौर, कुल्लू है, यहाँ मॉडरेट टू हैवी स्नोफॉल होने की संभावना है इकतीस और पहली फरवरी को। और इसके चलते देखिए जो अलर्ट जारी किया है, देखिए आज जैसे जो एक्टिविटी शुरू होगी लेट नाइट से तीस जनवरी से, तो कुछ एक क्षेत्र हैं मिडिल के जैसे कांगड़ा मंडी है, बिलासपुर हमीरपुर, तो यहाँ थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग एक्टिविटी भी शुरू हो सकती है। और इसके चलते आज येलो अलर्ट जारी किया थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग का, जो स्पेशली जो मिड हिल्स के डिस्ट्रिक्ट हैं प्लेन के, और जो ऊपरी क्षेत्र देखिए जैसे ही एक्टिविटी पिकअप करेगी तो इकतीस तारीख और पहली फरवरी को जो डिस्ट्रिक्ट चंबा, लाहौल स्पीति, कुल्लू, किन्नौर है, यहाँ पे चूँकि भारी स्नोफॉल होने की संभावना है। इवन जो शिमला के जो हाई रिचेज हैं वहाँ भी मतलब मॉडरेट टू हैवी स्नोफॉल होने की संभावना है एक दो स्पेल, तो इसके चलते ऑरेंज अलर्ट जारी किया है।
और फिर देखिए ये जो एक्टिविटी है, फिर दो तारीख को थोड़ी वेदर में थोड़ी कमी आएगी। फिर तीन तारीख से फिर से एक मतलब डब्ल्यू के इफेक्ट से तीन और चार तारीख को प्रदेश के बहुत से स्थानों में देखिए बारिश और जो ऊपरी क्षेत्र है हमारे मिडिल के डिस्ट्रिक्ट और हाईएस्ट के, वहाँ बर्फबारी देखने को मिलेगी इसी दौरान। हिमाचल की बात करूँ, देखिए पिछले जो हफ्ता था उसमें डेफिनेटली जो हमारे डिस्ट्रिक्ट ऊना है, सोलन का जो बद्दी एरिया है, सिरमौर का जो धौला कुआं है और जो कांगड़ा का जो ज्वाली इंदौर एरिया, वहाँ डेफिनेटली फॉग थी। परंतु जैसे देखिए डब्ल्यू डी अप्रोच किया था, बीच में एक फ्यूल डब्ल्यू डी अप्रोच किया था, उसके चलते फॉग का इफेक्ट जो प्रदेश में है वो कम हो गया था पिछले तीन चार दिनों से, उसका कोई अलर्ट भी नहीं था। और देखिए जैसे ही डब्ल्यू डी अप्रोच करेगी, इसके चलते देखिए जैसे क्लाउडिंग वगैरह शुरू होगी तो फॉग होने की संभावना कम रहेगी मैदानी क्षेत्रों में। हालांकि जैसे जो ये एक्टिविटी शुरू होगी प्रदेश में, जहाँ जहाँ भारी बारिश या स्नोफॉल होने, वहाँ विजिबिलिटी डेफिनेटली आपकी ड्रॉप करेगी। इसी जो स्पेल है आपका जो आज लेट नाइट से शुरू होगा और एक तारीख तक मैं जारी, मतलब दो तारीख की सुबह तक जारी रहने की संभावना जिसकी है। फिर दो तारीख जैसे थोड़ी मतलब जो जो मतलब बारिश या स्नो उसमें थोड़ी कमी आएगी। हालांकि मतलब छिटपुट एक दो स्थानों में फिर भी दो तारीख को बारिश और हारी स्नोफॉल होने की संभावना रहेगी।
Bureau report, ENTV.